नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में शाउमी MI11i vs. OPPO Reno6 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे. सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की. दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, शाउमी MI11i में 6.44 इंच जबकी Reno6 5G में 6.17 इंच की लेंथ मिलती है जोकी शाउमी MI11i से कम है. Width की बात करें तो, Xiaomi Mi 11i में 3 इंच जबकि Reno 6 5G में 2.84 इंच की Width मिलती है जोकि Xiaomi Mi 11i से कम है बात करें थिकनेस की तो, Xiaomi Mi 11i में 0.33 इंच जबकि Reno 6 5G में 0.3 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, Xiaomi Mi 11i में 207 इंच जबकि Reno 6 5G में 182 इंच का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही, AMOLED की डिस्प्ले मिलती है आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Xiaomi Mi 11i में 6.67 इंच जबकि Reno 6 5G में 6.43 इंच जबकि Reno 6 5G में 6.43 इंच जबकि Reno 6 5G में 182 इंच प्रतिशत जबकि Reno 6 5G में 88.29 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, Xiaomi Mi 11i में 395 प्रतिश जबकि Reno 6 5G में 409 प्रतिश इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्रपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, Xiaomi Mi 11i में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो, Xiaomi Mi 11i में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है और Reno 6 5G की बात करें तो उसमें 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Xiaomi Mi 11i में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और Reno6 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है चिप सेट की बात करें तो Xiaomi Mi 11i में MediaTek Dimensity 920 MT68770 और Reno6 5G में MediaTek मिलता है बात करें RAM की तो Xiaomi Mi 11i में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB, 8 GB की RAM मिलती है जबकी Reno6 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Xiaomi Mi 11i में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB, 128 GB की storage मिलती है जबकी Reno6 5G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करे तो Xiaomi Mi 11i में up to 1TB जबकि Reno6 5G में नहीं है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है battery Xiaomi Mi 11i में 5,160 mAh जबकि Reno6 5G में 4,300 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करे तो Xiaomi Mi 11i में 4 colors जबकि Reno6 5G में 3 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करे price की तो Xiaomi Mi 11i में 2 variant देखने को मिलते है जिसमें की 6GB RAM 128GB storage के साथ 26,996 रूपीज 8GB RAM 128GB storage के साथ 26,999 रूपीज में मिलता है और बात करे Reno6 5G की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 31,890 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते है प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 8 फाइदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कामरा में Xiaomi Mi 11i आगे है फ्रंट सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें आपल आइफोन 12 है, दुसरा सामसंग गालेक्सी S21 5G है, तीसरा वन प्लस 85G है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें इंफनिक 08 आई है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना